डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का क्लास सेवन की इंग्लिश की क्लास में स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं लेसन नाइन। हम लोग पढ़ रहे हैं लेसन नाइन। तो देखिए लिखा है the wild boar at last agreed to the squirrel's proposal. Proposal means होता है प्रस्ताव। विल्ड बोर यानी जंगली सुअर, एट लास्ट अंत में, एग्रीड मीन्स सहमत हो गया, टू the squirrels proposal गिलहरी के प्रस्ताव से। जंगली सुअर गिलहरी के प्रस्ताव से सहमत हो गया। He put the chestnuts into a big sack and put the sack on his shoulders. He put उसने रखा, the chestnuts मेवे, इनटू अ बिग सेक एक बड़े सेक मीन्स बोरे में, उसने मेवों को एक बोरे में, बड़े बोरे में रखा। एंड पुट the सेक और बोरे को रखा, on his shoulder, shoulders means कंधे, और अपने कंधे पर उसे रखा, बोरे को रखा। इन अ मिनट एक मिनट में, ही रीच्ड वो पहुंच गया, बिफोर the squirrels house गिलहरी से पहले उसके घर पहुंच गया। He put the big sack of chestnuts down and said उसने रखा the big सेक बड़ा बो, बोरा ऑफ चेस्ट चेस्टनट्स यानी कि मेवों का, डाउन मीन्स नीचे, उसने नीचे मेवों के मेवों का बड़ा बोरा रखा। एंड सेड और कहा, वेल अच्छा, एज वेल मीन्स अच्छा, एज you promise जैसा तुमने वादा किया था कि I shall eat the chestnuts मैं मेवों को खाऊंगा। ओह प्लीज़ अरे हाँ, सेड the squirrels गिलहरी ने कहा हाँ प्लीज़ कृपया, मतलब हाँ खाइए। No sooner I had the no sooner had the squirrel said this than the boar sat down, unpacked the sack and began to eat the chestnuts. जैसे ही स्क्वायरल्स गिलहरी ने कहा, जैसे ही गिलहरी ने कहा, said this then boar sat down, उसने बोरा नीचे मतलब वो नीचे बैठ गया, यानी बोरे के पास बैठ गया। अनपैक्ड the सेक और बोरे को और बोरे को अनपैक्ड यानी कि खोल दिया। And began to eat the chestnuts और मेवे खाने लगा। सून जल्द ही, he ate all the chestnuts उसने सारे मेवों को खा डाला। एंड एम्प्टीड the सेक और बोरा खाली कर दिया। नाउ अब he shook his hands and went on with अब उसने अपने हाथ हाथ शूक मीन्स हाथ हिलाना या उसने अपने हाथ हिलाए and went on his way और अपने रास्ते चला गया, यानी उसने हाथ झाड़े और अपने रास्ते चला गया। Looking down at the empty bag, looking means देखकर नीचे, down at the empty sack खाली बोरे को, वो उसने खाली बोरे को देखकर the little squirrel shed tears यानी छोटी गिलहरी आँसू बहाने लगी एंड थॉट और सोचा I lost all the chestnuts मैंने खो दिए सभी मेवे I had picked up because of my greed अपने लालच के कारण जो भी मैंने चेस्टनट उठाए थे, मेवे उठाए थे, वो मैंने खो दिए। I have now learned a lesson मैंने अब एक सबक सीखा है दैट कि I will do all my work on my own कि मैं सारा काम करूँगी ऑन my own स्वयं, मैं अब अपना सारा काम स्वयं करूँगी। शी स्क्वाड वो उसने चीख मारी, स्क्वाड में चीख मारना, उसने चीख मारी यानी यानी वो बहुत तेज से रोई and jumped on the tree और पेड़ पर कूद गई। अब आप सभी स्टूडेंट्स इसका ध्यानपूर्वक अध्ययन करेंगे। Thank you class.